So what if I tell you कि मैं तुम्हारे माइंड को पढ़ सकती हूँ? वेल, ऐसा कुछ भी नहीं है। वी आर ह्यूमंस और हम ये नहीं पता लगा सकते कि किसी के मन में क्या चल रहा है बट कुछ ह्यूमन बिहेवियर्स हमें परेशान कर देते हैं कि आखिर इसके दिमाग में क्या चल रहा है। कभी कोई किसी को धोखा दे देता है तो कभी कोई किसी के साथ फ्रॉड कर देता है। क्या आपको कभी किसी ने धोखा दिया है? मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताना। वेल, अगर आप मुझसे पूछो तो हाँ मेरे फ्रेंड्स ने तो मुझे बहुत बुरे तरीके से धोखा दिया है। ये कभी मैं किसी दूसरे वीडियो में बताऊंगी। तो आज हम जानेंगे कुछ Psychology के human behavior के Facts और उनकी थिंकिंग के बारे में जो आपको शायद चौंका देंगी। तो टाइम नहीं वेस्ट करते हैं, इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर तुम मेरे चैनल पे नए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर देना और इस वीडियो को लाइक भी ज़रूर करना।
सबकॉन्शियस माइंड वो पार्ट है हमारे माइंड का जो कॉन्शियस माइंड से ज़्यादा पावरफुल होता है। ये माइंड ऑटोमेटिक तौर पर काम करता है, जैसे हैबिट्स, बिलीव्स और इमोशंस को कंट्रोल करता है। इसमें इंफॉर्मेशन स्टोर होती है जो हम कॉन्शियसली नहीं अब्जॉर्ब करते, लेकिन वो हमारे बिहेवियर और डिसीजंस को इन्फ्लुएंस करती है। इसमें क्रिएटिविटी और इंट्यूशन भी प्रेजेंट होती है। सबकॉन्शियस माइंड को अंडरस्टैंड करके हम अपने थॉट्स और एक्शंस को शेप कर सकते हैं। Number two is cognitive biases. हमारे दिमाग में कई तरह की कॉग्निटिव बायसेस होते हैं जो हमारे डिसीजंस को अफेक्ट करते हैं, जैसे कि कंफर्मेशन बायस, जहां हम सिर्फ अपनी एग्जिस्टिंग बिलीव्स को कंफर्म करने वाले एविडेंस को एक्सेप्ट करते हैं। तो चलिए आज हम कुछ कॉग्निटिव बायस के टाइप्स को भी अंडरस्टैंड करते हैं। फर्स्ट इज हिंडसाइट बायस। जब एक घंटा हो जाता है किसी काम को तो हमें लगता है कि हमें पहले ही पता था कि ये होने वाला है। सेकंड इज एंकरिंग बायस। पहले मिलने वाले इंफॉर्मेशन पर बेस्ड फैसलों में असर होता है। Number third is availability heuristic, यानी कि इवेंट्स के होने की संभावना को हमारे दिमाग में अवेलेबल इंफॉर्मेशन के बेस पर एस्टिमेट करना। लास्ट इज बैंडवैगन इफेक्ट, यानी कि बहुत सारे लोग कुछ करते हैं तो हम भी वैसा ही करना चाहते हैं, यानी कि हम किसी से इन्फ्लुएंस हो जाते हैं। इन बायसेस को समझना बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है क्योंकि ये हमारे डिसीजन मेकिंग में इन्फ्लुएंस डाल सकते हैं और हमें गलत कंक्लूजन्स पर पहुंचा सकते हैं। Fact number three is emotions and behaviour. हमारा बिहेवियर हमारे इमोशंस से गहरा जुड़ा होता है। जब हम खुश होते हैं तब हमारे एक्शंस और डिसीजंस अलग होते हैं compare to when we are upset. तो इसका कंक्लूजन तो यही निकलता है कि आप ज़्यादा खुश हो या ज़्यादा दुखी हो तो तभी भी आपको सोच समझ के ही फैसला करना चाहिए। Fact number four is social influence, यानी कि हमारा बिहेवियर और थिंकिंग हमारे सराउंडिंग्स और सोशल एनवायरनमेंट से बहुत ज़्यादा इफ़ेक्ट होता है। जो लोग हमारे आसपास होते हैं वो हमारे बिहेवियर को डायरेक्टली इन्फ्लुएंस करते हैं। हम चाहे अपने घर में हो, अपने स्कूल में हो, कॉलेज में हो, कहीं भी हो, हमें एक वाइज पर्सन बन के चूज़ करना चाहिए कि हमारे जो सर्कल में लोग हैं वो अच्छे हैं या नहीं। हमें हमेशा अच्छे को चूज़ करना है और हर इंसान के पास इतनी समझ तो होती ही है कि क्या सही है और क्या गलत।
Last but not the least, that is memory. हमारी यादों में भी कई बार मिस्टेक्स और ऑल्टरनेट्स हो जाते हैं। हमारी मेमोरी में कभी-कभी फॉल्स या मॉडिफाइड इंफॉर्मेशन स्टोर हो जाती है। आज के लिए बस इतना ही। मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। यहाँ तक देखने के लिए शुक्रिया।